जय हिंद बच्चों। 28 जनवरी को Sainik School class 9th का एग्ज़ाम है। उसके लिए आज मैं साइंस के लगभग 100 प्रश्नों मतलब 100 क्वेश्चंस को बताने जा रहा हूँ और मैं कंफर्म हूँ कि इसमें से कोई ना कोई प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आएंगे। तो आप क्या कीजिएगा, मैं प्रश्नों को पढ़ूंगा, आप खुद से उत्तर ढूंढिएगा, फिर वीडियो के आगे बढ़ाकर उसके उत्तर को ढूंढिएगा। और जो बच्चे जेएनवी का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं 10 फरवरी को, उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो बच्चे अटल आवासीय विद्यालय class 9 की तैयारी कर रहे हैं उनके में भी ये इस तरह के प्रश्न आने कंफर्म हैं। और साथ ही साथ मैं कई बार बताता हूँ, जो अनुसूचित जाति वर्ग के हैं तो श्रेष्ठा योजना का फॉर्म उनके लिए आने वाला है, 20-25 दिन के अंदर नोटिफिकेशन आ जाने की पूरी उम्मीद है। तो उनके लिए भी पेपर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सभी जो एग्ज़ाम्स है class 9 के लिए हो रहे हैं और क्लास 8 का ही सिलेबस आने वाला है। तो ये ना सोचें Sainik School का है तो जेएनवी में काम नहीं करेगा या अटल आवासीय में नहीं करेगा, ना उसमें करेगा। आपको अगर व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करना है, जैसा मैं बताता हूँ कि मैं एक सरकारी अध्यापक हूँ, बच्चों के लिए फ्री पढ़ा रहा हूँ, तो अगर आपको फ्री तैयारी करनी है तो व्हाट्सएप ग्रुप डिस्क्रिप्शन के लिंक में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आइए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए इंग्लिश हिंदी दोनों हैं, तो आप हिंदी वाला पढ़ सकते हैं, मैं इंग्लिश वाला पढ़ दे रहा हूँ। <clears throat> Asteroid are found between the orbits of, जो क्षुद्र ग्रह हैं कि डैश की कक्षाओं में पाए जाते हैं, तो ये बच्चों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मार्स और जुपिटर यानी कि मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में पाए जाते हैं। अब ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आए भी हुआ इस तरह के प्रश्न। जब कांच की छड़ को रेशमी कपड़ों के टुकड़ों से रगड़ा जाता है, when a glass rod is rubbed with a piece of silk cloth, तब होता क्या है? तब बच्चों कांच की छड़ जो है वो धनावेशित हो जाती है और रेशमी कपड़ा जो ऋण आवेशित हो जाता है। बाकी ऑप्शंस आप वीडियो पॉज करके ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ऑप्शंस की वजह से हमें कंफ्यूजन भी होता है। Glass rod becomes positively charge, जो ग्लास होगा जिसे हम रगड़ेंगे उस पर प्लस चार्ज आ जाएगा, ठीक है, और जो सिल्क का कपड़ा होगा उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे बच्चों, ठीक है, वो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और ये वाला ग्लास रड में आपका पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। फिर देखिए friction due to fluids is called, कल ही मैंने फ्रिक्शन के तीनों तरीके बताए थे आपको, और स्टैटिक, रोलिंग और स्लाइडिंग फ्रिक्शन के बारे में बताया था। तो इस, इसका बच्चों जो आंसर सही है उसको कहते हैं ड्रैग यानी कि कर्षण, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीसरा सही है। अब देखिए ये क्वेश्चन एक काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। अब pendulum oscillates 40 times in 10 seconds, इस टाइम पीरियड will be, एक लोलक जो है 10 सेकंड में 40 बार दोलन करता है, तो इसका आवर्तकाल, आवर्तकाल टाइम पीरियड निकालने के लिए फॉर्मूला जो है 1 अपॉन फ्रिक्वेंसी है। तो यहाँ पहले तो फ्रिक्वेंसी ही नहीं दिया है, तो फ्रिक्वेंसी के लिए क्या होता है, नंबर ऑफ ऑसिलेशंस होता है, तो नंबर ऑफ ऑसिलेशंस कुल समय कितना है तो 10 है, काट दीजिए कितना आया, 4 आया, ठीक है। तो यही 1/4 होगा। अगर हम इसको दशमलव में बदलते हैं तो 0.25 सेकंड्स, तो 4 का बच्चों तीसरा ऑप्शन सही है। तो इस तरह के भी प्रश्न आपके बदल के आ सकते हैं। देखिए स्प्रिंग बैलेंस मेजर्स काफ़ी अच्छा है, ये एक कमानीदार तुला नापता है। बच्चे कई बार मास यानी कि द्रव्यमान और वेट यानी कि भार में कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है।
वेट जो है बच्चों उसमें क्या होता है, मास इंटू ग्रेविटी, ये ग्रेविटी एक्ट साथ में करती है। अगर हम अपना वजन पृथ्वी पर नाप रहे हैं, ठीक है, तो हमेशा उसमें ग्रेविटी मल्टीप्लाई रहती है क्योंकि ग्रेविटी हमें नीचे की ओर खींच रही है। तो हमेशा याद रखिएगा ये जो है स्प्रिंग बैलेंस या कमानीदार तुला जो है वो वेट को मेज़र करता है, यानी कि हमारे के भार को मेज़र करता है। अब बच्चों देखिए, अगर वीडियो समझ में आ रहा हो तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखा कीजिए हाँ सर समझ में आ रहा और ऐसे वीडियोस चाहिए तो सामाजिक अध्ययन का भी मैं बना दूंगा, काफ़ी प्रश्न है। और ये बच्चों देखिए पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो बीच-बीच में आते रहेंगे और आखिरी में भी आते रहेंगे, तो पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको इसका पूरा फ़ायदा मिल सकेगा। रिपल्सिव फोर्सेस कैन भी प्रतिकारक बल हो सकते हैं, ठीक है, तो सिक्स्थ का ऑप्शन है बच्चों। ये देखिए इलेक्ट्रोस्टैटिक भी हो सकते हैं और मैग्नेटिक भी हो सकते हैं, ठीक है, चुंबकीय और इलेक्ट्रोस्टैटिक भी हो सकते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर फोर इसलिए बच्चों सही है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी क्वेश्चन है। अब देखिए pressure and force are related by, ये आपके दो हज़ार बीस वाले या बाईस वाले में क्वेश्चन आ चुका है कि force acting upon a area is called, तो उसमें डेफिनेशन डायरेक्ट पूछ लिया था, यहाँ प्रेशर का फॉर्मूला पूछ लिया है, ठीक है, क्या कौन सा रिलेशन है, तो फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, प्रेशर इंटू एरिया, ठीक है, क्यों, प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है, तो यही चीज़ आपकी जाके मल्टीप्लाई हो गई, तो ये ऑप्शन नंबर वन बच्चों इसका सही है। तो सिंपल फॉर्मूला, इसको आपको याद रखना है, इससे प्रश्न आते ही आते हैं। Impression of an image persist on retina, देखिए ये भी प्रश्न आया हुआ है, काफ़ी बार आया हुआ है, रिपीट होगा, कई एग्जाम्स में रिपीट होता है, कई एग्जाम्स में ये रिपीट भी होता है। तो one by sixteen of a second, ठीक है, एक बार सोलहवां ऑफ अ सेकेंड ये रहता है, ठीक है, तो इसका एट का ऑप्शन नंबर वन जो है बच्चों सही है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, a ray of light is incident on a mirror making an angle twenty degree with the plane of the mirror. अब देखिए यहाँ पर यही आपको समझना है, इसी में कन्फ्यूज़न में कई बच्चे गलत करते हैं, इस सवाल को अच्छे से समझिएगा। प्रकाश की किरण दर्पण के समतल से बीस का कोण बनाते हुए दर्पण पर आपतित होती है, आपतित और परावर्तित किरण के बीच का कोण कितना है, एंगल ऑफ इंसिडेंस और रिफ्लेक्टेड रे के एंगल कितना है। अब देखिए ये हमारा प्लेन मिरर है, अगर कहे आपतित कोण जो है बीस है तो आपका परावर्तित कोण कितना होगा, तो बीस ही होगा, क्योंकि angle I is equal to angle R हो रहा है, ठीक है। यहाँ कह रहा है कि ये बीस डिग्री इससे बना रहा है और नॉर्मल आपको पता है नॉर्मल कितना होता है, नाइन्टी डिग्री होता है, तो नाइन्टी में से बीस घटा दीजिए कितना होगा, सत्तर। अगर आपका इंसिडेंट रे सत्तर है तो रिफ्लेक्टेड रे कितना होगा, ये भी सत्तर होगा। बस इन दोनों का कोण पूछ रहा है, बीच में कितना कोण है, सत्तर सत्तर एक सौ चालीस। तो नाइन्थ का बच्चों ऑप्शन नंबर तीसरा जो है वो सही है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस बदल के आते हैं, कंफ्यूज मत होइएगा, क्वेश्चन को दो बार पढ़िएगा जरूर, काफ़ी बच्चे गलती करते हैं इसी में। कॉपर सल्फेट के विलयन में धारा प्रभावित करने का प्रभाव होता है passing current through copper sulphate solution causes. तो टेंथ का सही आंसर है बच्चों deposition of copper on the plate connected to the negative terminal, ऋण टर्मिनल से जुड़ी प्लेट पर तांबे का जमाव। ये क्वेश्चन बदल के बच्चों कई बार आता है, पुराने वीडियोस देखिए एन एम एम एस के विज्ञान के, तो आपको काफ़ी प्रश्न इससे रिलेटेड बदल बदल के मिलेंगे, बच्चे कंफ्यूज होकर गलत करके भी आते हैं। इसमें पूछ लेगा एनोड कौन सा टर्मिनल है, कैथोड कौन सा टर्मिनल है, काफ़ी बार आता है बच्चों, तो ठीक है, तो इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा। इसके बाद है pitch of sound depends on, ध्वनि तरंग का तारत्व किस पर निर्भर करती है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। ये है बच्चों फ्रिक्वेंसी ऑफ द वेव, यानी कि तरंग की आवृत्ति पर डिपेंड करता है। अब आइए हम लोग कुछ केमिस्ट्री के क्वेश्चंस देखें। इसमें है which of the following are the example of thermoplastic, काफ़ी बार आया हुआ है थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण क्या है, तो ये है बच्चों पॉलीथीन भी है और पीवीसी भी है, तो दोनों ही ऑप्शन है, तो इसका तीसरा ऑप्शन बच्चों सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है which of the following is coated on cookware so that oil and water do not stick. आप देखिए इस समय आ रहे हैं ना, बिना चिपकने वाले तवे आ रहे हैं, कढ़ाई आ रही है, ठीक है, तो उस पर बच्चों किसकी तरह परत होती है, टेफ्लॉन की परत होती है, तो ये आप कई बच्चे इसके आंसर जानते होंगे, ठीक है। इसके बाद फोर्टीन है, ये है which of the following is the right sequence of metals from more reactive to less reactive, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अलग तरह का क्वेश्चन है। अभिक्रियाशील से कम अभिक्रियाशील धातु का सही क्रम क्या है, अधिक से कम, ठीक है, ध्यान दीजिएगा अधिक से कम पूछा है, मैंने रिएक्टिविटी सीरीज भी बताई हुई है वीडियोस में। तो इसमें बच्चों जिंक है, फिर लोहा है, फिर तांबा है, फिर चांदी है। चांदी सबसे कम रिएक्टिव है, रिएक्ट करता ही नहीं है। चांदी, सोना, प्लेटिनम, ये तीन नोबल मेटल है, याद रखिएगा हमेशा ही आखिरी में ही आएंगे, ठीक है। तो चांदी बदल के ये सब भी दिया जा सकता है, सोना और platinum. In the following reaction A and B are, तो यहाँ हमें ए और बी को पहचाना जब कॉपर जब पानी के साथ और साथ में का, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, तो ये बनाएगा बच्चों कॉपर हाइड्रोक्साइड, कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट। कई बार सवाल आता है ना कि ये आपका कॉपर है उस पर हरी परत चढ़ गई है कुछ समय बाद, वो क्या होता है, तो यही होता है बच्चों, ठीक है। तो इस तरह से भी बदल के प्रश्न आते हैं, देखिए बदल के आया हुआ है ऑप्शन नंबर तीसरा इसका बच्चों सही, इस रिएक्शन को याद कर लीजिएगा मैं कहूँगा, ठीक है। इसके बाद है in which place coal gas was use for street lighting for the first time, ठीक है, किस पहली बार सड़कों पर रोशनी के लिए कोयला गैस का उपयोग किया गया, ठीक है। तो ये आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ये बच्चों लंदन में किया गया। इसके बाद है due to great commercial importance petroleum is also called, बहुत अधिक व्यावसायिक महत्व के कारण पेट्रोलियम को क्या कहा जाता है, तो पेट्रोलियम को बच्चों ब्लैक गोल्ड यानी कि काला सोना भी कहा जाता है। फिर है which of the following is the best extinguisher for fire involving electrical equipments and inflammable material such as petrol. ये भी क्वेश्चन बच्चों देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आ सकता है। ये है बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन नंबर तीसरा इसका सही है। क्वेश्चन नाइनटीन है which part of the flame is the hottest, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मुझे लग रहा है इस बार ये क्वेश्चन आएगा। तो ये बच्चों नीला नीला भाग सबसे हॉटेस्ट होता है, सबसे ज़्यादा ये फ्यूल मतलब उसमें सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है गर्म करने की। The passage of an electric current through a conducting solution causes chemical reaction which results in, ये भी एकदम डेफिनेशन है, ये है deposition of metal on the electrode, change of colour of the solution, formation of gas bubbles on the electrode. ये तीनों चीज़ें होते हैं, यानी कि उपरोक्त सभी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बच्चों सही है। फिर देखिए galvanization is a type of electroplating which metal is coated on iron in this process to protect it from the rusting and corrosion. ठीक है, तो इसका आंसर जो है 21 का बच्चों आपका जिंक की परत चढ़ाई जाती है। आपको पता है लोहे के ऊपर एक जिंक की परत चढ़ाई जाती है और ये ख़राब नहीं होता है। आप पेप्सी वगैरह पीते होंगे टिन वाला, तो उसी पे उसकी परत चढ़ी रहती है। Which of the following is a green house gases, green house gas कौन सी है इसमें? तो बच्चों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बच्चे इसमें कई बार कंफ्यूज होते हैं, सोचते हैं कि इसमें पानी नहीं होगा। ये पानी देखिए वेपर के रूप में, याद रखिएगा ये पानी नहीं है, वेपर के रूप में है। तो ये देखिए कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, मीथेन भी होता है और एच टू ओ भी होता है। तो ये ऑप्शन नंबर फोर इसका सही है, इसको जरूर नोट कर लीजिएगा। क्या होगा कि तीन ऑप्शन कोई और दिए रहेंगे, एक ऑप्शन इसमें से कोई भी एक ऑप्शन हो सकता है। ठीक है, तो इसको आप जरूर तीनों को याद कर लीजिएगा। अब आइए बायोलॉजी के क्वेश्चन हैं। इसके बाद है गोबर बेकार साग सब्जियों, पौधे पत्तियों या अन्य जैव औषध से बने सामग्री को कहते हैं। तो 23 का सही ऑप्शन है बच्चों आपका, उसको कहते हैं आपका खाद। ठीक है, यानी कि कंपोस्ट। आपको पता है सड़ा गला कर बनाया जाता है। फिर rayon fibre is prepare for, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रेयॉन का रेशा निर्माण किया जाता है। तो ये बच्चों किया जाता है वुड और बैम्बू से, तो उसके छिलन, उसको छिल के इस्तेमाल किया जाता है उसके लुगदी से। The pathogen of hepatitis A, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। ये है बच्चों वायरस, यानी कि विषाणु से हेपेटाइटिस ए होता है, पोलियो होता है, कोरोना होता है, ये सब चीज़ें सिंपल हैं, आप याद रखिएगा। किसी फसल की खेती करने का सही क्रम क्या है? तो यहाँ पर देखिए सही क्रम पूछा है। पहले हम क्या करेंगे, तो जो गांव के बच्चे हो तो जानते होंगे, पहले जुताई करेंगे, फिर बुआई करेंगे, फिर सिंचाई करेंगे, फिर आखिरी में कटाई करेंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका बच्चों सही है। ठीक है, इसके बाद आइए रेड डाटा बुक काफ़ी बार आया हुआ आएगा, is a source book in which, ठीक है, काफ़ी बार आया हुआ है, रिपीटेड है। तो ये है बच्चों सभी संकटापन्न प्रजातियों का रिकॉर्ड रखा यहाँ जाता है, the record of all endangered species is maintained. ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन बहुकोशिकीय जीव है? तो 28 का बच्चों सही आंसर है हाइड्रा। ठीक है, total number of chromosome found in cell in human is, ठीक है, तो ये 29 का बच्चों सही आंसर है 46, और यहीं 23 पेयर भी दे सकता है। ठीक है, तो याद रखिएगा टोटल 46 होते हैं और 23 पेयर भी दिया जाता है। From which animal for for which animal Kanha national park is famous? Kanha national park जो है किस पशु के लिए फेमस है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बच्चों, बाघ के लिए फेमस है। ठीक है, फिर है किशोरा अवस्था की, किशोरावस्था की अवधि क्या होती है? तो एडोलेसेंस का जो टाइम पीरियड होता है, किस टाइम पीरियड को हम कहते हैं, ठीक है। तो इससे भी काफ़ी प्रश्न आता है। तो ये है बच्चों आपका 11 से 19 वर्ष, ठीक है। इसके बाद है the pathogen of measles, chicken pox and polio is, तो 32 का सही आंसर है बच्चों। देखिए अभी मैंने एक बताया था वायरस की वजह से यही होता है, इनको भी याद कर लीजिए। पोलियो मैंने नाम लिया था, मीजल्स भी है, चिकन पॉक्स भी है, ये भी वायरस यानी कि विषाणु की वजह से होता है। ये क्रम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपको काम आने वाला है। नवजात शिशु के बनने का क्रम है, the order of formation of neonatal baby. पहले क्या बनेगा, पहले क्या बनेगा, ये क्रम एकदम दिमाग में बैठा लीजिएगा। पहले इसमें बच्चों सबसे पहले गैमेट बनेगा, फिर फर्टिलाइजेशन होगा, इसके बाद जायगोट, इसके बाद एम्ब्रियो, युग्मक निषेचक, निषेचन युग्मज, फिर भ्रूण, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री बच्चों इसका सही है, ठीक है। अब देखिए दो क्वेश्चन और है, इस फिर मैं अलग क्वेश्चन आपको दिखाने वाला हूँ, वो भी बहुत अच्छे रहेंगे। महिला में किस उम्र से रजोनिवृत्ति प्रारंभ होती है, मेनोपॉज कब से स्टार्ट होता है? तो थर्टी फोर का सही आंसर बच्चों फोर्टी फाइव टू फिफ्टी वर्ष के बीच में, ठीक है। इसके बाद है द खैनी गुटखा और पान मसाला खाने से मुंह में कैंसर होने का लक्षण है। देखिए काफ़ी प्रचार होता है, लेकिन खाना नहीं चाहिए बच्चों, ध्यान रखिएगा, ये सब दिखावा है। ये मुंह में जल उजले रंग का छाला हो जाता है, मुंह में लाल रंग का छाला हो जाता है, मुंह में का मुंह का नहीं खुलता, ये उपरोक्त सभी, तो सभी तरह के ऑप्शंस इसके सही हैं। बच्चों ये प्रश्न आपको बेशक इंग्लिश में देख रहे हैं, परेशान ना हो, मैं हिंदी में भी बताऊं क्योंकि हिंदी वाले बच्चे भी काफ़ी कमेंट किए हैं। अब देखिए tungsten, a transition element being a metal exhibits the following properties. <clears throat> यहाँ के धातु के रूप में टंगस्टन जो है निम्नलिखित गुणों को प्रदर्शित करता है। तो बच्चों जो 76 है उसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही है, it possesses high melting point, यानी कि इसका जो गलनांक है, इतना तो आपको नोट करना पड़ेगा बच्चों, गलनांक जो है, बिंदु जो है उच्च होता है, ठीक है। तो ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इसमें और क्या है ऑप्शन आपका, यही है, सही है, बाकी जो ऑप्शंस हैं वो आपके गलत हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीसरा जो है वो बच्चों सही है, क्योंकि ये पॉइंट इसका केवल सही था। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। Hepatitis B is caused due to, मतलब कि हेपेटाइटिस बी का कारण क्या है, तो ये मैं बता चुका हूँ। हेपेटाइटिस बी का कारण जो है वो एक वायरस है। The production of the production of an exact copy of an animal by asexual reproduction is known as, अलैंगिक प्रजनन द्वारा एक जंतु की एक सटीक प्रतिकृति का उत्पादन क्या कहलाता है? तो ये भी बच्चों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो कहलाता है बच्चों <clears throat> आपका बडिंग, ठीक है। इसको कहते हैं मुकुलन, इसको आप नोट कर लीजिएगा, मुकुलन, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर है question number 79, the device which can be use to detect any small current following flowing होगा, सॉरी फ्लोइंग है ना इलेक्ट्रिक सर्किट इज। तो यहाँ पर बच्चों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वह उपकरण जो विद्युत सर्किट में अति अल्प विद्युत प्रवाह का पता लगाने के लिए उपयोग किया जाता है, तो उसे हम कहते <clears throat> कहते हैं बच्चों, बच्चों जो देखिए एक्चुअल जो इसका आंसर है वो है गैल्वेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर, ठीक है। यहाँ ये ऑप्शन नहीं है, लेकिन जो एलईडी एकदम छोटी वाली लाइट आती है वो भी डिटेक्ट कर सकती है, ठीक है। तो यहाँ एलईडी देखिए लेड कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है, एलईडी है लाइट एमिटिंग डायोड, ठीक है। तो अगर गैल्वेनोमीटर हो तो आप गैल्वेनोमीटर पे टिक करेंगे, ना हो तो एलईडी हो तो एलईडी पे आप टिक कीजिएगा। एमसीबी नहीं होगा, एमसीबी कई बच्चे एमसीबी भी सोचेंगे, क्योंकि एमसीबी बच्चों ये सर्किट को ब्रेक करता है, जब हाई वोल्टेज आता है ये इसके लिए बनता है, ठीक है। आई क्वेश्चन नंबर एटीन एटी देखें, which of this unicellular organism has no definite shape, यानी कि निम्न में से किस एक कोशिकीय जीव का आकार जो है वह निश्चित नहीं होता है। तो ये बच्चों अमीबा का नहीं होता है, तो हिंदी में बताने की आवश्यकता नहीं है, वही चीज़ है। इसके बाद है which is a thermosetting plastic, इसमें से कौन सा एक ताप दृढ़ प्लास्टिक है, तो ये बच्चों सबको आता होगा, ये है आपका मेलामाइन, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और थर्मोप्लास्टिक में देखिए पॉलीथीन और पीवीसी आ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद है 82, solution of which of the following oxide in water will change the colour of blue litmus to red. Blue से रेड बदल रहा है, ठीक है। तो 82 निम्न में से कौन सा ऑक्साइड का पानी से विलयन नीले लिटमस को लाल कर देगा, तो 82 का बच्चों <clears throat> ऑप्शन नंबर ए सही है, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। इसके बाद है आपका in India PCRA advises how to save petrol diesel while driving. For this PCRA gave general tips. Here PC, PCRA stands for. Bharat में पीसीआरए सलाह देता है, तो यहाँ पर ड्राइविंग करते समय पेट्रोल डीजल बचाने के लिए, तो पीसीआरए का फुल फॉर्म पूछा है कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा, तो पेट्रोलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसिएशन। तो हिंदी में भी यही चीज़ है बच्चों, petroleum conservation research association, option number B इसका सही है। एन इलेक्ट्रोलाइट इज अ, तो इलेक्ट्रोलाइट होता क्या है, ठीक है, तो इसका बच्चों सही आंसर है वह एक तरह का सॉल्यूशन है, यानी कि एक तरह का विलयन है, ठीक है। तो इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इसी में हम लोग गलती करते हैं। अब देखिए as the angle between two plane mirror is decreasing gradually, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कीजिएगा। The number of images of an object placed between them.
इसका है, यदि दो समतल दर्पण के बीच कोण धीरे धीरे घट रहा है, देखिए दो समतल दर्पण है मान लीजिए, ठीक है, अब ये समतल दर्पण इसके पास आता चला जा रहा है, पास इधर को आता चला जा रहा है, मतलब कोण दोनों का घटता जा रहा है, ठीक है, तो उनके बीच रखी एक वस्तु के प्रतिबिंबों की संख्या क्या होगी? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है बच्चों ये क्वेश्चन। ये जो बच्चों पहले तो वो डिक्रीज होगी फिर इंक्रीज होगी, 85 का बी पहले घटेगी तब बढ़ेगी, तो ये 85 का बच्चों बी ऑप्शन सही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। Purest form of carbon is, carbon का शुद्धतम रूप क्या है? तो प्योरेस्ट फॉर्म जो है वो बच्चों 86 का आपका ये सभी है। आ, यहाँ पे जो बच्चों सही आंसर है वो होगा कोल, आप इसको नोट डाउन कीजिएगा, ठीक है। तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। The value of one light year in S I is, light year के बारे में कई बार प्रश्न आता है कि light year, one light year क्या होता है। तो एक साल में, एक साल में रोशनी के द्वारा तय की गई दूरी को ही लाइट ईयर कहते हैं बच्चों, प्रकाश वर्ष, ठीक है। 87 जो क्वेश्चन है, एसआई इकाई में एक प्रकाश वर्ष का मान होता है, तो इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये है बच्चों आपका 9.46 into ten to power fifteen metre या टेन टू पावर एटीन किलोमीटर, तो दोनों तरह से आप याद कर लीजिएगा, टेन टू पावर एटीन किलोमीटर भी और टेन टू पावर फिफ्टीन मीटर भी, तीन जीरो बढ़ा दीजिएगा इसमें, ठीक है। इसके बाद है which of the following liquid does not conduct electricity, इसमें से है कि निम्नलिखित में से कौन सा तरल पदार्थ जो है विद्युत का संचालन नहीं करता है, ठीक है। तो ये बच्चों डिस्टिल्ड वाटर केवल नहीं करेगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ सही है, बाकी तीनों करेंगे, लेमन जूस, शुगर सॉल्यूशन और डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये तीनों करेंगे। डिस्टिल्ड वाटर यानी कि आसुत जल जो है नहीं करेगा। अब देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, one fungi B second two bacteria है, यानी कि कवक नंबर एक है, जीवाणु नंबर टू है। निम्नलिखित कथन पर विचार करें और एक सही विकल्प का चयन करें। तो सही विकल्प का हमें यहाँ चयन करना है। तो ये देखें भाई, टू मतलब क्या कह रहा है, बैक्टीरिया और स्मॉल प्रोकार्योट्स, आप पढ़ लीजिए बच्चों इसको, काफ़ी टाइम लगेगा। इसका जो आंसर है वो मैं बता दूं, देखिए जो छोटे प्रोकैरियोट्स हैं, जबकि एक सुस्पष्ट माइटोकॉन्ड्रिया एवं अन्य कोशिकाओं के युक्त बड़े कोशिकाएं यूरोकोट्स हैं। बच्चों इसका आंसर ऑल ऑफ दिस है, काफ़ी समय लगेगा उसको पढ़ने में, मुझे वीडियो कंप्लीट भी करना है। When the applied force is double then the object is is still at rest then frictional force become. काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। जब प्रयुक्त बल, प्रयुक्त बल जो है, अगर कोई चीज़ रखा है, प्रयुक्त बल जो है F से टू एफ हो गया, F से टू एफ हो गया, तो यहाँ जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रही है हमारी, ठीक है, तो वस्तु स्थिर होती है तब घर्षण होता है, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स जो घर्षण होगा वह क्या होगा, ठीक है। तो 90 का बच्चों सही आंसर है आपका वो दोगुना हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है। अब देखिए oxide of which element are present in acid rain.
एसिड रेन में जो आपका अम्ल वर्षा होती है उसमें किसके ऑक्साइड उपस्थित होते हैं? तो 91 का बच्चों जो सही आंसर है वो है आपका नाइट्रोजन के सल्फाइड और हाइड्रोजन के सल्फाइड, क्योंकि तभी तो एच एन ओ नाइट्रिक अम्ल बनता है और सल्फ्यूरिक अम्ल बनता है, जिसकी वजह से मार्बल जो है ताजमहल का मार्बल ख़राब भी हो रहा है। तो इसको आप याद रखिएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following tool would a farmer use to remove weeds from the field, ठीक है, यह है निम्न में किस उपकरण का उपयोग किसान खेत में से खरपतवार निकालने के लिए करता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये है बच्चों हो, हो मतलब आप जानते होंगे खुरपा, क्या है? खुरपा, तो इसको आप याद कर लीजिए। ये देखिए फिलिंग द ब्लैंक्स है, तो इसको मैं छोड़ रहा हूँ, टाइम लेगा। क्वेश्चन 94 है, in the process of vulcanisation, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, natural rubber is treated with dash element X to improve its properties, X is, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मुझे लग रहा है ये इस बार आ सकता है। वल्नीकरण की प्रक्रिया में प्राकृतिक रबड़ की गुणवत्ता में सुधार के लिए एक्स तत्व को के साथ उपचारित किया जाता है। तो यहाँ पूछ रहा है ये एक्स तत्व है क्या, ठीक है, ये बच्चों है आपका सल्फर, तो 94 का सी ऑप्शन सही है, ठीक है। The standard value of atmospheric pressure is, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 95, वायुमंडलीय दाब का मानक मान क्या है, ठीक है, मानक मान बच्चों इसका 76 एम एम ऑफ मरकरी होता है, millimetre of mercury, H G जो है मरकरी के लिए है, जो कि हम लोग थर्मामीटर में मापते हैं। अब देखिए ये वाला कुछ प्रश्न है, इसको मैं सोच रहा हूँ जल्दी से करा दूँ। The sound from a mosquito is produced when it vibrates its wing at an average or rate of 500 vibration per second. What is the time period of the vibration? ये क्वेश्चन मैंने बता रखा है, एक मच्छर से आवाज़ तब उत्पन्न होती है जब यह प्रति सेकंड 500 बार कंपन की औसत दर से अपने पंखों को कंपन करता है। कंपन का आवर्तकाल क्या है? सिंपल है, मैंने अभी बताया था आवर्तकाल क्या होता है, एक बटा टी होता है, ठीक है, मतलब कितनी वाइब्रेशंस कर रहा है उतने टाइम पीरियड में, ठीक है। तो 96 का बच्चों जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, point zero zero two second, ठीक है। तो एक बटा पाँच सौ कर दीजिएगा, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद है the change in focal length of an eye lens to focus the image of an object at varying distance is done by the action of, काफ़ी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन बच्चों आ सकता है, मुझे लग रहा है। ये इसका मैं हिंदी वर्जन पढ़ दूँ आपका, वो है नाइन्टी। देखिए विभिन्न दूरियों पर उपस्थित वस्तु के प्रतिबिंब पर फोकस करने के लिए नेत्र के लेंस की फोकल फोकस दूरी में परिवर्तन करने किसके द्वारा किया जाता है? तो ये बच्चों सिलियरी मसल्स, हिंदी में भी सिलियरी है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए मैं लिख दे रहा हूँ, सिलियरी पेशी, ठीक है। तो इसको आप जरूर नोट डाउन कर लिए, very important question. Which cell organelle is called the power house of a cell? तो बच्चों ये सबको पता होगा माइटोकॉन्ड्रिया, इसको माइटोकॉन्ड्रिया ही कहते हैं, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 99 है, the dramatic changes in body feature associated with puberty are mainly because of the secretions of. तो यौन आरंभ से संबंधित शरीर में होने वाले विशेष परिवर्तनों का मुख्य कारण निम्न का स्रावण है। तो 99 का बच्चों जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एस्ट्रोजन और टेस्टोस्टेरोन, ठीक है। तो इसको यही कहेंगे आपको हिंदी में भी। ये देखिए बच्चों सोशल साइंस के भी क्वेश्चंस बहुत हैं, हिंदी में मेरे पास बहुत हैं, तो आपको कमेंट सेक्शन में करना पड़े, बस ज़्यादा नहीं, 4-5 बच्चों ने कमेंट किया था इसलिए मैंने बनाया नहीं। अभी आप इस बार नहीं करेंगे तो मैं फिर नहीं बनाऊँ, क्योंकि अगर ज़रूरत आपको नहीं है तो मैं क्यों बनाऊँ, ठीक है। The earth rotates around its axis, the sun appears to rise in the east, Venus rotates in opposite direction of earth, we can therefore assume that on Venus the sun sets in. देखिए घुमा के सिंपल क्वेश्चन पूछा है। पृथ्वी स्वयं के अक्ष के चारों ओर घूमती है, सूर्य पूर्व में उगता है, शुक्र पृथ्वी के विपरीत दिशा में घूमता है, अतः हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि शुक्र पर सूर्यास्त होता है। तो शुक्र पर जो सूर्यास्त होगा बच्चों वह क्या होगा, उल्टा होगा, हमारे में उगता है तो उसमें क्या होगा, डूबेगा, तो इसका होगा पूर्व की दिशा में। तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा बच्चों। Thank you, thank you very much.